Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Madhya Pradesh State Eligibility Test Paper 1 preparation में Higher Education System unit का आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम कवर करेंगे जिसका नाम है Five Year Plan यानी कि पंचवर्षीय योजना। इस टॉपिक में से एग्जाम में क्वेश्चंस आना निश्चित है एंड आप सभी को बहुत सिंपल लैंग्वेज में मैं बताऊंगी कि Five Year Plan क्या है, क्यों इसको बनाया गया एंड इसके पीछे कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो, इस यूनिट में ऑलरेडी टू लेक्चर्स कवर हो चुके हैं, अगर आपने वो अभी तक नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, उसको जरूर आप लोग चेक कर लीजिएगा। सेशन पर आगे जाने से पहले आपको बता देना चाहती हूँ कि एग्जाम में बहुत कम समय बाकी है एंड पेपर वन में अगर आप लोग आसानी से 75 प्लस स्कोर करना चाहते हो और एग्जाम को क्वालिफाई करना चाहते हो तो आप इसकी स्मार्ट preparation कीजिए एंड आपकी स्मार्ट preparation के लिए पेपर वन का कंप्लीट कोर्स हम लेकर आए हैं जो कि एग्जामिनेशन के लेवल और पैटर्न के अकॉर्डिंग ही बनाया गया है। इसमें आपको Full Syllabus video lectures मिलेंगे, इंग्लिश एंड हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में सेशंस रहेंगे। सिंपल लैंग्वेज में रियल लाइफ एग्जांपल्स के साथ बहुत आसानी से आपके सारे कॉन्सेप्ट्स यहाँ पर क्लियर कर दिए जाएंगे। साथ ही Full Syllabus Notes आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में मिलते हैं जिसको आसानी से अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। Full Syllabus Mock test में से as it is questions exam में आते हैं एंड यही आपको एग्जाम क्वालिफाई करने में बहुत मदद करता है। साथ ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलेंगे सॉल्यूशन के साथ, ताकि आपको ये भी आइडिया हो जाए कि कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में आज तक पूछे गए हैं। 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक की अगर बात करें, इसमें आपको Most Repeated और Most Expected questions मिलेंगे। हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ डिटेल में एक्सप्लेनेशन दी जाएगी ताकि रिवीजन के दौरान आपके सारे कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर हो जाएं। सो एग्जाम से पहले अगर आप लोग एक से दो बार सिर्फ ये 2000 क्वेश्चंस को भी पढ़ लेते हो तो भी आपको बहुत ज्यादा हेल्प हो जाती है। सो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर जल्दी से कांटेक्ट करके आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। एंड इसके लिए सिर्फ एक ही बार फीस देनी है दो हजार रुपए। एंड इससे पहले फ्री वीडियोस देखना चाहते हो तो Global Online ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिएगा। स्टोर सेक्शन पर जाकर सर्च बार में कोर्स का नाम लिखोगे, कोर्स के ओवरव्यू के बाद आपको कंटेंट पर जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हो डिफरेंट फोल्डर्स हैं। अगर सिर्फ मेरे सेशंस आप देखना चाहते हो तो यहाँ पर अभी काफी ज्यादा सेशंस, हंड्रेड प्लस सेशंस अभी ऐड हो चुके हैं। मॉक टेस्ट है हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में टू थाउजेंड एमसीक्यूज हैं। एंड इसके अलावा यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं, तो हर एक यूनिट में आपको theory lectures, MCQ lectures, notes और मॉक टेस्ट मिल जाएंगे जो कि एग्जाम को क्वालिफाई करने में आपको बहुत ही ज्यादा मदद करते हैं। सो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कीजिए पूरी जानकारी के लिए एंड इस कोर्स को फटाफट से आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। सो, सबसे पहले जो पंचवर्षीय योजना है, अब देखो Five Year Plans मतलब पांच साल इसमें है। सो, पहला प्रश्न तो यहाँ पर आपको यही पता होना चाहिए कि ये पंचवर्षीय योजना कब, किसने और क्यों बनाई थी। ओके, सो पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के दो हज़ार सत्रह तक के बीच में चली थी। यहाँ पर आप देख सकते हो जिसमें प्रथम वर्षीय योजना जो है वो उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक के बीच में थी। तो अगर आप ये डेट्स याद रख लोगे तो इजीली आप इसको डिवाइड कर सकते हो। अब दूसरा सवाल ये आता है कि इसको बनाने के पीछे कारण क्या था और किसने इसको बनाया था। अब हमारी जो इंडियन इकोनॉमी है, भारतीय अर्थव्यवस्था है, उसको एक प्लान के साथ चलाने के लिए, उसको मैनेज करने के लिए ही पंचवर्षीय योजना बनाई गई थी। एंड इसको बनाना, इसको इम्प्लीमेंट करना, इसको विनियमित करने के लिए एक संस्था रिस्पॉन्सिबल थी जिसका नाम था प्लानिंग कमीशन। इसको नोट जरूर कीजिएगा, इसका नाम था प्लानिंग कमीशन, ठीक है। अब यहाँ पर योजना आयोग, हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स योजना आयोग नोट कीजिएगा। एंड लेकिन देखो एग्जाम में बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चों को ऑप्शन में प्लानिंग कमीशन देखने को ही नहीं मिलता, तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि प्लानिंग कमीशन का अभी नाम बदल दिया गया है और इसका नाम रखा गया है नीति आयोग। कब इसका नाम बदला गया था? 2015 में प्लानिंग कमीशन का नाम रख के नीति आयोग रख दिया गया था। सो, नीति आयोग रिस्पॉन्सिबल है पंचवर्षीय योजना के संभालने और इसके देख रेख के लिए। तो यहाँ तक आई होप आपको सारी चीजें समझ आ गई हैं। इसके साथ अब प्रथम पंचवर्षीय योजना पे बढ़ते हैं। ये है उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक। इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स भी यहाँ पर देख सकते हो। हमारे भारत की जो आर्थिक विकास है, भारत के आर्थिक विकास यानी कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए पंचवर्षीय योजना बनाई गई थी। एंड इसको सबसे पहले भारत के जो प्रथम प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू जी ने प्रेजेंट किया था किसके सामने? पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के सामने, भारतीय संसद के सामने जवाहरलाल नेहरू ने इसको पंचवर्षीय योजना को प्रस्तुत किया था। अब तीसरा चीज यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में पूछा जाता है वो ये है कि प्रमुख चीज क्या थी प्रथम पंचवर्षीय योजना का, फोकस किस चीज पर था? तो देखो जितना भी एग्रेरियन सेक्टर है, डैम्स है, पानी को कैसे रोक कर उसका इस्तेमाल किया जाए, कैसे बाद में पानी का, पानी को कंट्रोल करके बांध बनाए जाएं, ये सब चीजों के लिए रिस्पॉन्सिबल थी प्रथम पंचवर्षीय योजना। एंड यही प्रश्न एग्जाम में बार-बार आता है। एक प्रश्न एग्जाम में ये भी आ सकता है कि जो पांच इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, आप लोगों ने आई आई टीज का नाम सुना होगा, है ना, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, जो पांच इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी थे वो कब बनाए गए थे? तो वो आपके प्रथम पंचवर्षीय योजना के दौरान बनाए गए थे उन्नीस सौ छप्पन में, यानी कि उन्नीस सौ छप्पन के खत्म होने से पहले पहले, पंचवर्षीय योजना के खत्म, प्रथम पंचवर्षीय योजना के खत्म होने से पहले पहले हमारे देश में पांच आई आई टीज को एस्टैब्लिश कर दिया गया था, उनकी स्थापना कर दी गई थी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं एंड इसी में से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं।
अगला है सेकंड Five Year Plan 1956 से 1961 तक। ठीक है, ये क्या है? ये तीव्र औद्योगिकरण और सार्वजनिक क्षेत्र पर इसमें बल दिया गया था। इंडस्ट्रीज बहुत ज्यादा ओपन कर दी गई थी, पब्लिक सेक्टर, पब्लिक ऑफिसेज, इन सब चीजों पे इसमें डिमांड बहुत ज्यादा थी। तो यही चीजें आपको फिलहाल याद रखनी है। ठीक है, तीसरा आ जाता है तृतीय पंचवर्षीय योजना 1961 से लेकर 1966 तक। ये किसानों, कृषि और गेहूं के उत्पादन को कैसे सुधार में लाया जा सकता है, इस पर फोकस करता था। यानी कि ओवरऑल जो थर्ड ये थी, ये एग्रीकल्चर पर फोकस करती थी। ठीक है, कैसे, अब जैसे देखो वीट का प्रोडक्शन होता था, गेहूं पहले से भी उगाया जाता था, लेकिन उसकी क्वालिटी को कैसे इंप्रूव किया जाए, कैसे उतनी ही मेहनत में ज्यादा गेहूं उगाया जाए और जो कि अच्छी क्वालिटी का भी हो, ये सब चीजें ध्यान में रखते हुए ही क्या किया गया था, तृतीय पंचवर्षीय योजना बनाई गई थी। एंड जितने भी आपके पंचायती चुनाव हैं उसकी शुरुआत भी इसी दौरान की गई थी। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। ठीक है, पंचायत इलेक्शंस इसी के दौरान रखे गए थे। And plan holidays, this indicated a miserable failure of third plan. अब देखो क्या हुआ था, थर्ड Five Year Plan जो था इसमें आपको ये भी बता दिया कि पंचायत इलेक्शंस को इंट्रोड्यूस किया गया था, ये भी बता दिया कि कृषि और इन सब चीज़ों को इम्प्रूव करने के लिए था। लेकिन हर एक जो प्लान होता है ना उसका कुछ टारगेट इन्होंने रखा होता है कि हमें इस टारगेट को अचीव करना है, लेकिन थर्ड Five Year Plan को ये अचीव नहीं कर पाए थे। 5.6 रेट तक था, लेकिन एक्चुअल में इन्होंने 2.4 तक ही उसको अचीव किया, तो बहुत पीछे रह गए थे, जिसकी वजह से इनको कुछ सालों का प्लान हॉलीडे करना पड़ा, यानी कि कुछ सालों तक इनको रोक दिया गया। देखो 1966 तक लास्ट था थर्ड ईयर, उसके बाद फोर्थ ईयर 69 से शुरू हुआ, 67, 68 और 69, ये तीन साल तक इनका गैप रहा था, क्योंकि थर्ड पंचवर्षीय योजना जो थी वो फेलियर हो गया था, एक बहुत बड़ा फेलियर हो गया था। ओके, सो फोर्थ में 1969 से 74 के बीच में था। एंड इस दौरान 14 मेजर इंडियन बैंक्स जो है वो नेशनलाइज्ड हो गए थे। 14 बैंक ऐसे थे जो जिनका राष्ट्रीयकरण हो गया था। ठीक है, और हरित क्रांति ने भी इसी योजना के दौरान कृषि को बढ़ावा दिया था। एंड जितने भी, जैसे कई स्टेट्स हमारी कंट्री में ऐसे हैं जहाँ पर बहुत सूखा रहता है, तो सूखे से कैसे निजात पाई जाए, क्योंकि वहां पर सूखा होगा तो कृषि भी नहीं हो पाती थी, लोगों को पीने के लिए पानी में भी दिक्कतें रहती थी। तो इन सब चीजों के लिए ड्रोट प्रोन एरिया प्रोग्राम यानी कि सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम भी इस दौरान लाया गया था। सो, ये कुछ कुछ चीजें हैं जो मैं यहाँ पर बता रही हूँ, सिर्फ यही में से एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं।
ओके, सो ये फोर्थ ईयर प्लान था। इसके बाद फिफ्थ ईयर में है 19, ये देखो ये 74 तक था और फिफ्थ ईयर भी 74 से 78 तक रहा था। इसने रोजगार बढ़ाने और गरीबी उन्मूलन यानी कि गरीबी हटाओ पर जोर दिया था। एग्जाम में ना डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, या तो ऐसे आएगा कि कौन सा वो फाइव ईयर प्लान है जिसने कि गरीबी उन्मूलन पर ध्यान दिया था, तो आपको पता होना चाहिए पांचवीं वर्षीय योजना है और ये इसका समय था। या फिर एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि 1974 से लेकर के 78 के बीच में कौन सी पंचवर्षीय योजना थी और उसने किस किस पर काम किया, तो ये ऑप्शंस आते हैं। ओके, तो ये देखो कैसे लोगों को रोजगार देना है, गरीबी हटानी है, इस पे इन्होंने ध्यान दिया था। बिजली की सप्लाई लगभग हर जगह पर पहुंचे, इसके लिए भी इसमें काम शुरू कर दिया गया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो कि आपको एग्जाम के लिए जानना जरूरी है। आगे क्वेश्चन मैं आपको बताती हूँ। अब देखो ये चीज भी इंपॉर्टेंट है, फाइव ईयर प्लान्स जो है ना, अब इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि फाइव ईयर प्लान्स के सिर्फ पांच साल के लिए था। इसका नाम पहले फाइव ईयर दिया गया था क्योंकि इनको लगा था कि पांच सालों में हम सब कुछ इंप्रूव कर देंगे, लेकिन क्योंकि वो चीज़ें सक्सेस होती रही, नई नई डिमांड्स आती रही, तो फाइव ईयर प्लान्स को उन्होंने ट्वेल्थ प्लान तक पहुंचा दिया था। इसीलिए मैंने कहा कि उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के दो हज़ार सत्रह तक ये प्लान चले थे। ठीक है, तो ये सीक्वेंस याद रख लीजिए। इसमें याद रखने का कोई ट्रिक तो मैं नहीं बता सकती क्योंकि सिंपल है, कुछ भी नहीं है। थर्ड ईयर याद रखिए बस, थर्ड ईयर के बाद तीन साल का गैप आ गया था, थर्ड एनुअल प्लान, इसके बाद तीन साल का ये जो है ये गैप वाला पीरियड था, बाकी चीजें सीक्वेंस में ही थी। देखो सेवन्थ के बाद भी आपका दो साल का गैप था, है ना। बाकी यहाँ पर इसके बाद भी देखो एक साल का गैप था फिफ्थ ईयर प्लान के बाद। तो ये अगर छोटे छोटे गैप्स आप याद रख लोगे ना तो ये सीक्वेंस याद रखना आपके लिए बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा। ओके, सो इसको अच्छे से देख लीजिए, एक बार देखोगे ना, एक बार पढ़ोगे तो याद हो जाएंगी चीजें। जैसे मैंने गैप का बताया, थर्ड के बाद आपका तीन साल का गैप था, उसके बाद सिक्स्थ प्लान में एक साल का गैप था सिक्स्थ और सेवन्थ के बीच में, देन वी हैव सेवन्थ और एट्थ, इन दोनों के बीच में दो साल का गैप था। तो इस तरीके से प्लान्स को आप डिवाइड कर सकते हो। अब एक क्वेश्चन यहाँ पर है जो कि होमवर्क क्वेश्चन है, इसका आंसर हमेशा की तरह मुझे कमेंट कीजिएगा। एंड जो बच्चे हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स में हैं उन लोगों के लिए, क्योंकि उनकी डिमांड पर हम हर एक चीज प्रोवाइड करवा रहे हैं, है ना, तो आप लोग इतना सा तो जरूर कीजिएगा कि ये जो क्वेश्चन मैं देती हूँ व्हाट्सएप ग्रुप में उसका रिप्लाई मुझे जरूर आना चाहिए। The main aim of fifth five year plan was, पांचवी पंचवर्षीय योजना का प्रमुख उद्देश्य क्या था? आप देखो आंसर मुझे जरूर चाहिए क्योंकि आपकी रिक्वेस्ट को हम पूरा करते हैं और हमारी रिक्वेस्ट पूरा करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ताकि हमें पता लगे कि आप क्लासेस में कितने अटेंटिव हो और आप कितने रेगुलरली हमारी बातों को सुनते हो। ओके, इसी के साथ पेपर टू पर ध्यान दीजिए। सो पेपर टू ऑलरेडी हमने पढ़ा है, बट आपका पोस्ट ग्रेजुएशन का लेवल और कॉम्पिटिटिव एग्जाम का लेवल डिफरेंट होता है। सो, उस लेवल के अकॉर्डिंग ये स्टडी मटेरियल हम लेकर आए हैं, जिसमें आपको full syllabus notes and MCQs मिलेंगे, जिसमें कि previous year questions, repeated questions और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को इंक्लूड किया गया है। सो सब्जेक्ट्स आपके सामने हैं, ठीक है। ये स्टडी मटेरियल एग्जाम के साथ साथ इंटरव्यू को क्वालिफाई करने में भी आपको मदद करता है। और जब तक आपका एग्जाम और इंटरव्यू क्वालिफाई नहीं हो जाता, सिर्फ एक बार बारह सौ अस्सी रुपये फीस देकर आप इसको यूज कर सकते हो। बार बार आपको फीस भी नहीं देनी है, इसका बेनिफिट उठा सकते हो। सिर्फ गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इसकी पूरी जानकारी ले लीजिए। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the best.